वेलकम् टू साइट टेक how to reset PC PC को क्यों reset करें इसको कुछ रीजन होते हैं जैसे बिंडो फाइल वग़रा करप्ट हो गया हो या फिर PC थोड़ा बहुत slow चलने लगा हो तो इसके वज़े से हम लोग PC को reset करते हैं PC को reset करने के दो option आते हैं एक cloud download और दूसरा है local reinstall cloud download में maximum 4GB तक का data required करता है और best internet चाहिए और अब दोनों में difference समझते हैं cloud download और local reinstall में तो first cloud download का फंचन समझते हैं ये system file को download करता है Microsoft के server से और reinstall करता है window को और इसमें maximum 4GB data required करता है download के लिए और best internet connection होना चाहिए और दूसरा है local reinstall इसमें आपके PC के फाइल को implement करके reinstall करता है window files को अगर आपके PC के files corrupt हो गया हो तो आप cloud download के साथ जा सकते हैं और एक Microsoft के user के coding ये जो reinstall process होता है इसमें minimum 45 minutes लग जाते हैं अब सवाल ये है कि हम cloud download करें या local reinstall करें तो दोनों में differences समझते हैं अगर आपके पास fast internet connection है तो आप cloud download कर सकते हैं तो आप चलते हैं reset करने के process पर फरस्ट आपको window पर क्लिक करना है इसके बाद आप second setting पर क्लिक करें इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे options मिलेंगे system और बहुत सारे यहाँ पर नीचे आप देख सकते है options है पर आपको system option पर आना है और इसके बाद यहाँ पर scroll करना है ट्रबल सूट के नीचे आपको recovery का option मिलेगा यहाँ पर आपको click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको option मिल जाएगा reset this PC बगल में एक reset का button है तो उसको click करना है और यहाँ पर आपको दो option मिलेंगे keep my files remove everything तो दोनों में difference अब समझते हैं keep my files में वो सारे files को रख लेगा आपको personal files को और remove everything में वो हर चीज को remove कर देगा तो मैं यहाँ पर remove everything के साथ चलता हूँ थोड़ा सा यहाँ पर time लेगा इसके बाद यहाँ पर आ गया दो option जो मैंने शुरू में आपको बदाया था cloud download और local reinstall तो हम मैं यहाँ पर cloud download के साथ चलूँगा process शुरू करने से पहले आप चेक कर ले कि आपका laptop या फिर जो PC है उसका power supply सही है कि नहीं यहाँ पर अपने PC को charger से connect करता हूँ उसके बाद यहाँ पर यह process होने में एप्रॉक्स वन आवर्स टाइम लग जाता है इसके वज़ए से इसको power supply सही मिलना चाहिए आप चाहे local install करें यह cloud डाउनलोड करें तो मैं यहाँ पर cloud डाउनलोड option के साथ चलता हूँ यहाँ पर कुछ इंस्ट्रेक्शन आ चुके हैं जैसे क्या क्या remove होगा और download होके रिंस्टॉल होगा तो मैं यहाँ पर next करता हूँ थोड़ा से यह time लेगा यहाँ पर थोड़ा कुछ ज्यादा ही time लग रहा है तो मैं यहाँ पर video को skip कर देता हूँ थोड़ा वेट करने के बाद यहाँ पर option आ चुका है और यहाँ पर reset पर click करते हैं तो यह reset पर अपना click करते हैं उससे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि 3GB का data लगेगा यहाँ पर और personal file वगेरा account वगेरा setting वगेरा सब कुछ remove हो जाएगा तो अब यहाँ पर आगी process शुरू करते हैं receipt बटन पर click करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं status दिखा रहा है download 30% और निची लिखावा है this device will be automatically restart तो थोड़ा download होने तक कर वेट करते हैं अभी 30% है थोड़ा यह time दो लेगा अब तक 65% हो चुका है और यहाँ पर मैंने थोड़ा वीडियो skip करा है और थोड़ा fast भी किया है यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा net connection जो की 30 mbps receiving के साथ मिल रहा है मुझे और send 200 kbps आ रहा है तो इसको मैं close करता हूँ तो यहाँ पर best internet connection होना चाहिए cloud download के लिए 95% download हो चुका है अब बस थोड़ा सा बाकी है फिर यह automatically restart होगा तो 99% हो चुका है 100% हो गया तो यहाँ थोड़ा सा टाइम लगेगा इसके बाद यह automatically restart हो जाएगा यहाँ पे अभी preparing to reset का message दिख रहा है उपर में बिंडू पे download तो 100% हो चुका है तो थोड़ा wait करते हैं इसके बाद यह automatically reset होगा यहाँ पे preparing to restart आ चुका है अब बस थोड़ा सा टाइम लेगा उसके बाद यह automatically restart रिस्टार्ट भी होना शुरू हो चुका है यहाँ पे पुरा blackout हो चुका है screen यहाँ पे please wait का भी message आ चुका है नीशी तो यह अभी cloud download हो चुका है और process है resetting the space हो रहा है सारा step एक एक बाइक करके सारा बताऊंगा setup भी किस तरह करना हो भी बताऊंगा अभी 1% हो चुका है यह 5% हो गया 9% भी हो चुका है यहाँ पे द यही brand का logo भी दिख रहा है laptop का अब यहाँ पे 7-8% हो चुका है 9% भी हो गया थोड़ा वीडियो को fast forward कर देते हैं यहाँ पे अभी 10% दिख रहा है 28% हो चुका है वीडियो काफी लंबा ना बनाते हुए मैं यहाँ पे थोड़ा crop कर चुका हूँ और यहाँ पे 96, 97, 98% हो चुका है बस 100% पूरा होने में थोड़ा time लगे है तो यहाँ पे 99% हो गया है अब बस 1% बाकी है थोड़ा सा wait कर लेते हैं बस यहाँ पे कुछ time लेगा थोड़ा सा तो यह 99% होने के बाद पूरा screen ब्लैक आउट हो गया है 100% का कोई message नहीं आया यहाँ पे सरकी लेख है जो load होने के जैसा run कर रहा है घूम रहा है पे रिपेरिंग हो रहा है यह 100% हो चुका है डाउनलोड अब यहाँ पे installing हो रहा है जो की 2% है यहाँ पे लिखावा है keep your laptop on and plug-in तो यहाँ पे power supply सही से आप अपना set करके रखिएगा जो charger है वो connect रखिएगा तो यहाँ पे फिर से black out हो गया screen और यहाँ पे अभी 2% है 5% install हो चुका है यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा वीडियो को crop कर चुका हूं और यहाँ पे देख सकते हैं 5% है पर अभी मैंने crop नहीं किया थोड़ा सा crop यहाँ पर भी मैं करा है fast forward करा है तो थोड़ा सा देखे step by step सीख ले और अच्छे से अपने PC को reset करेंगे तो यहाँ पे 90 sorry 69% हो चुका है और black out हो गया है कुछ भी नहीं आ रहा है यहाँ पे logo आ गया है laptop का me logo यहाँ पे welcome भी आ चुका है अभी यहाँ पे 70% ही install हुआ है वो धीरे-धीरे करके सारा process कर रहा है कि रिसेट तो हो चुका है बस install हो रहा है जो विंडो फाइल डाउनलोड हुआ है तो यहाँ पे 90% complete हो चुका है 95% है अब यहाँ पे just a moment थोड़ा सा वेट करते हैं इसके बाद यह PC automatically on हो जाएगा तो यहाँ पे एक विंडो का logo आ गया है विंडो भी install हो चुका है अब setup करते हैं तो यहाँ पे English United Kingdom को मैं select कर चुका हूँ और इसको yes करता हूँ यहाँ नीचे yes का बटन है आप अपने हिसाब से जो language आपको select करना है select कर सकते हैं यहाँ पे region सेलेक्ट करने का country सेलेक्ट करने का चुका है तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके next करता हूँ थोड़ा सा लोट कर लेगा इसके वाद यहाँ पे keyword layout set करने के लिए कह रहा है तो यहाँ पे English India मैं select कर देता हूँ इसको आगे करता हूँ यहाँ पे second layout भी आ चुका है त तो सब्सक्राइब लेड़ कर दूँगा जो कि अपना है हिंदी इंडिया यहां पर बहुत सारा लिंग्विज आपको मिलेगा आप जो भी मराठी इंग्लीज हिंधी कुछ भी जो भी लिंग्विज हो अर्भी वगेरा बंगला वगेरा कुछ जो भी हो वो आप स्लेक्ट कर स सकते हैं, तो यहां पर चाइनिश वागरा बहुत सार inches और रही हैं यहां पर हंडी यूँनते हैं अभी इंग्लिस पर आचुका है तो ईजेडर की बाद अब जी पर आएगा च तो यहां पर अभी अब अब एपलेटर पर ही है थोड़ा firstly scroll करते हैं यहाँ पर Hindi India दिख गया तो इसको select करते हैं उसको next करते हैं यहाँ पर Hindi traditional को ही select कर देते हैं aid layout कर देते हैं तो aid layout हो चुका है और यहाँ पर अब Wi-Fi connect करना पड़ेगा क्योंकि PC को setup करने के लिए थोड़ा Wi-Fi थोड़ा data लगीगा तो यहाँ पे मैं wifi अपना connect करता हूँ जो कि है मेरा 3 103.5 तो यहाँ पे password अपना डालना है जो wifi का password है वो अपना password डालना है इसके बाद next करना है तो यहाँ पे मैंने password डाल दिया और next करता हूँ यह connect हो रहा है verify करेगा password को इसके बाद यहाँ पे connect हो चुका है फिर next करते है checking for updates जो भी थोड़ा वहत अपडेट से उसको check कर रहा है उसको download करके वो अपडेट कर देगा automatically थोड़ा सा यहाँ पे time लगेगा तो wait करते हैं सारे चीज़ सेट हो रहा है जो updates वगेरा वो update हो रहा है almost there finish हो चुका है बस यह last step है तो यहाँ पे थोड़ा सा wait करते हैं तो यह update हो चुका है अब license agreement को accept करना है तो यहाँ पे license agreement आ चुका है जो सावमी का है जो भी आपका laptop बगेरा हो डेल लेच्ट भी कुछ भी तो वो accept कर लेना है उसके बाद यहाँ पे अपना PC name set करना है तो यहाँ पे मैं अपना पूरा full name try करा पर setup नहीं हुआ तो मैंने यहाँ पी अपना user name डाला उसके बाद इसको यहाँ पे next करा just a moment का यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है screen पे थोड़ा सा यह load हो रहा है तो यह almost complete हो चुका है यहाँ पे अभी कुछ नहीं आया यहाँ पे Microsoft experience आ चुका है जो कि Microsoft का ID login करना पड़ेगा OneDrive वगेरा तो यहाँ पे आ चुका है sign in करने का तो मैं यहाँ पे अपना ID sign in करता हूं sit कर लेता हूं complete setup करता हूं तो यहाँ पे मैंने एड़ कर लिया थोड़ा से skip कर दिया इसको अपना ID वगेरा हूं अन्सो करते हूए यहाँ पे मेरा प्रेवियस जो डाटा था वह आ चुका है OneDrive से welcome back का message देख सकते हूं उपर में और यहाँ पे date भी है जो कि 19 March का है तो वह restore करता हूं मैं उसको select कर लेता हूं next automatically यह next हो जाएगा sorry automatically नहीं होगा वह जो है package restore automatically हो जाएगा तो यहाँ पे हो चुका है आप यहाँ फिंगर भी rate कर लेते हैं तो यहाँ फिंगर का जो lock होता है वह मैं rate कर रहा हूं तो यह फिंगर भी almost हो चुका है set हो गया इसको next करते हैं फिर यहाँ पर passport protection करना पड़ेगा तो यहाँ पर pin setup करते हैं तो मैंने यहाँ पर pin डाल देया confirm pin भी ओई डाला उसके बाद यहाँ पर next करते हैं ok कर देते हैं यह थोड़ा सा time लेगा तो यह भी complete होई चुका है अभी यहाँ पर location permission वगयरा बहुत सारे permission जो होते हैं वह सब आ चुका है तो accept वगयरा करते हैं यहाँ पर experience वगयरा जो भी है let's customize तो यहाँ पर मैं सारा select कर लेता हूँ यहाँ पर अपने हिसाब से आप जो भी आपको इंटेस्ट है उसको उसको सिलेट करकर दिया हैं अब यहाँ पर फोन को लिंक करने का आ चुका है तो आप उसको चाहें तो फोन को लिंक कर शकतें अपने इंडोड फोन को ना कर सकते हैं, skip कर सकते हैं इस step को, तो मैं यहाँ पर connect कर चुका हूँ और यह थोड़ा सा time लेगा उसके बाद यह PC on हो जाए तो PC on हो चुका है बस इतना सा process है, तो यह process करने के बाद आपका PC बिल्कुल नहीं हूँ जैसा हो जाएगा और यह topic कहीं पर खतम होता है